हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। देखो, जैसा कि मैंने पहले भी बोला है कि वो जो मेन चैनल है वो रिव्यू में है, तो क्या पता कितना टाइम लगेगा वो वापस आने के लिए, पर इतनी बड़ी फिल्म रिलीज़ हो रही है फाइटर, तो उसको लेके अपडेट देना मेरा तो काम है। देखो क्या है, वो रिव्यू में है, वो प्रोसेस चल रहा है, देखते हैं कम मतलब जो रहते हैं मेल वेल भेजे हैं मैंने, उनका भी रिप्लाई आना बाकी है। सो वो तो पेंडिंग है एट प्रेजेंट चैनल, उसके बारे में बात करके फाइनल एट प्रेजेंट तो फ़ायदा है नहीं। जो उस चैनल को सब्सक्राइब किया था, I hope कि ट्रेंडिंग में तो डेफिनेटली नया चैनल नहीं आता है, पर मैं भी थोड़ा सा, क्योंकि मैं मेरे चैनल का ही नाम दे के आ, ये कर रहा हूँ, तो व्यूज़ तो आ रहे हैं थोड़े बहुत, या तो मतलब कुछ तो पॉजिटिविटी है। पर फाइटर को लेके क्या सच में पॉजिटिविटी है? क्योंकि देखो, एक सिंपल बात बोल रहा हूँ, ये लोग अगर बाद में बजट कम बताएंगे, क्या बताएंगे मुझे पता नहीं। एट प्रेजेंट अगर आप ओवरऑल देखोगे, इसका 250 करोड़ बजट विकीपीडिया में भी है और उन्होंने लॉक करके रखा है। मतलब भाई लॉक करके रखा है, मतलब मेकर्स ने ही वो बजट बोला है। अब ये आगे चल के बॉलीवुड की एक आदत है कि भाई वो बाद में बजट कम कर देती है अगर मूवी अच्छी नहीं चलती है तो। पर 250 करोड़ बजट विकीपीडिया में लॉक करके रखा है, मतलब मेकर्स ने ही किया है वो, वो तो आपको भी पता है। मैं एक बात बता देता हूँ, ऋतिक को शायद जितना मुझे याद है 50 करोड़ मिले हैं। मेरे अकॉर्डिंग दीपिका को 16 करोड़ मिले हैं, अनिल कपूर को 10 करोड़, जितना मैं सही हुआ I hope so. एक करोड़ वो अक्षय ओबेरॉय को मिले हैं, एक करोड़ मिला है आ, कौन है यार वो, करणसिंघgrover को। मतलब 50 करोड़ में आप 16 ऐड करो, 66 में सेवन टेन करोड़ ऐड 76, 80 करोड़, लगभग 78 से लेके 80 करोड़ इनका है। पर आप बोलोगे फिर 250 करोड़ बजट कैसा है? भाई इन लोगों ने वीएफएक्स वगैरह को भी बहुत पैसा लगाया था जितना मैं जानता हूँ, और ये मूवी शायद पोस्टपोन भी हुई थी। तो ओवरऑल इसका बजट भाई, और मेकर्स ने लिखा है तो हम नहीं बोल सकते कुछ। एट प्रेजेंट का जो एडवांस बुकिंग है ना भाई मेरे, थ्री पॉइंट आठ, थ्री पॉइंट एट करोड़ का हुआ है यार। और अगर मैं बता दूँ ना कि कौन सा कौन सा two D plus three D plus I max three D plus four D X three D, सब कुछ मिला के थ्री पॉइंट एट करोड़ हुआ है। कल इसका लास्ट डे है, क्योंकि शायद एक सेकंड, हाँ परसों ये मूवी रिलीज़ हो रही है। आ, क्या एडवांस बुकिंग टेन करोड़ जाएगा? देखो वॉकिंग ऑडियंस, देखो मैं सिंपल बात बोल रहा हूँ, अगर एडवांस बुकिंग टेन करोड़ प्लस जाता है, टेन करोड़ एटलीस्ट, तो मैं मान के चलता हूँ कि वॉकिंग ऑडियंस आके फिर भी डे वन हम यही मान के चल रहे हैं यार, वो थर्टी टू से लेके thirty three thirty four crore, it might not cross, मतलब थर्टी फाइव करोड़ भी शायद नेट कलेक्शन नहीं होगा, ऐसा एट प्रेजेंट तो दिख रहा है। फिर भी मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। अब आप बोलोगे कि ये ओके है या नहीं है। देखो ये एडवांस बुकिंग जो है ना, ये बुरा नहीं है और डे वन भी बुरा नहीं है। छब्बीस जनवरी को शायद और कलेक्शन बढ़ेगा, नो डाउट। रिलीज डेट इस फिल्म की अच्छी है, जो लोगों को लग रहा है ना नहीं है, नहीं मैं बोल रहा हूँ अच्छी है, क्योंकि देखो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव को थर्सडे आता है, अगर मैं सही हूँ, I hope so हाँ कि मैं सही हूँ। हाँ, ट्वेंटी सिक्स को आता है फ्राइडे, सैटरडे, संडे। क्या बुरा है, अच्छा है ये। और डेफिनेटली वैलेंटाइन वीक में भले वो शाहिद कपूर की फिल्म आ रही, पर इसके क्या स्क्रीन्स थोड़ी कम होने वाले, मतलब कम होंगे लेकिन उतना नहीं होंगे। तो ये मूवी अकॉर्डिंग टू बजट सही टाइम पे तो रिलीज़ हुई है, पर समहाउ इसको वर्ड ऑफ माउथ बहुत मैटर करेगा। आ, क्योंकि देखो डे वन अलग है, day two, day three, day four के बाद ऐसा ना हो कि कोलैप्स ही हो जाए डायरेक्ट। कुछ फिल्मों के साथ ये हुआ है इससे भी पहले, पर मुझे लगता है वर्ड ऑफ माउथ अगर चल जाता है बिकॉज ऑफ डायरेक्टर और ऋतिक फैंस, तो फिर भाई इसकी गाड़ी पटरी पे आ जाएगी। लेकिन रिमेंबर, अगर आपका बजट 250 करोड़ से है तो आपको भी पता है कि कलेक्शन कितना होना चाहिए। वो तो भाई बाद में बात करेंगे उसके बारे में। पर अब एट प्रेजेंट 3.8 करोड़, देखो ऑन सीरियस नोट मैं चाहता था कि सवा चार करोड़ तक का रिपोर्ट मैं अभी दे दूँ आपको, मतलब उतना सच में हो जाए एट प्रेजेंट वाला। पर परसों की तुलना में कल और आज रात में जो एक अच्छा खासा हाँ ये देखने को मिला है ना, हाई लेवल का इंक्रीज, वो एक पॉजिटिव हम बोल सकते हैं कि पॉजिटिविटी है अभी तक। तो देखते हैं क्या होता है, अपडेट देता रहूँगा। लेकिन let's be practical, fifty forty day one net collection possibility नहीं लग रही है। थर्टी थर्टी टू भी देखो यार, मैं सीधा बोलूँ, अगर वॉकिंग ऑडियंस अच्छी खासी आती है ना तो ही होने वाला ही है। सो ये सब अगर मगर की बात है, एट प्रेजेंट हम कुछ नहीं कह सकते। कल ऐसा ना हो कि पर कल शाम को ही मैं बोल दूँ यार डे वन ट्वेंटी फाइव निकल रहा है, तो बुरा तो नहीं है भाई। ट्वेंटी फाइव करोड़ भी अगर आता है डे वन, बुरा तो नहीं है। क्या कंसिस्टेंसी रहेगी इस मूवी में, वो बहुत मैटर करता है। क्या लगता है आपको कितना जाएगी ये डे वन? फाइटर हीट जाएगी या नहीं?